हेलो एब्रिबान वेलकम टो आर चैनल कविदी फैमिली व्लोग्स और फ्रेंट्स आज है 15 दिसेंबर 2020 तो फ्रेंट्स आज इतनी जादा ठंडी हो रही है सुब ऐसे कि आपको क्या बताएं आज पूरे दिन मतलब की बोल सकते हैं कि दूप तो बिल्कुल ना के बराबर ही थ इतनी ओस थी मतलब और तीन सावा तीन बजे के करिम में थोड़ा 15-20 मिनिट के लिए बस थोड़ी सी दूप दिकी थी अदर्वाइस बिल्कुल भी दूप नहीं दिकी और फ्रेंट्स बहुत ही जादा ठंडा था आज का दिन तो फ्रेंट्स अभी टाइम एक्चली चालू हो गई है और भई सर्दियों में अगर यह रेसिपी नहीं खाई तो फिर क्या खाया तो फ्रेंट्स कई दिनों से विहान के पापा बोल रहे थे तो फिर मैंने सोचा कि भई बनाने पड़ेगी पर दिन में क्या हो रहा था था ना कि टाइम बिलकुल भी नहीं मिल प पर यह मैंने आटा ले लिया है तो यह आप देख सकते हैं तकरीबन यह दो किलो के करीब आटा है उसके बाद में यह आप देख सकते हैं यह है गोंद तो जी हाँ फ्रेंड साथ मैं बनाने वाली हूं गोंद के लड़ू तो उसके लिए मैंने यह एक किलो के करी में यह गो है तो फ्रेंट्स यह मैंने लिया है यहां पर फिर जितना रिक्वाइड होगा जब मैं बनाना स्टार्ट करूंगी फिर उसके अकॉर्डिंग फिर में यह सारी चीजे फिर एड करूंगी तो बस अभी मैं वही बनाऊंगी फ्रेंट्स लेकिन सबसे पहले अभी टाइम पर्फेक्ट टाइम बताओं तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि अभी दस बज के एक मिनिट हो गया है तो रात के अभी दस बज रहाएं प्रेंट्स मैं अभी बनाऊंगी लड़ू तो आज तो पूरी काली रात होगी लड़व के बनाने के लिए तो चलिए फ्रेंट्स बना लेती हूं लेकिन सबसे पहले मैं यह काजो और बादाम है इनको थोड़ा सा दरदरा मतलब की मिकसर में पीस लेती हूं क्योंकि फिर उससे ही मतलब सही तरीके से बनेंगी तो अभी मैं पहले वो पीस लेती हूं और यह नारियल भी लिया है मैं यह बताना बूल गई ना अब देख सकते हैं आज तो मैंने स्वेटर, शोल, टोपा सब कुछ पहना हुआ है तो बस अभी मैं यह सारे चीजे ले ली है लेकिन अभी मतलब की गैस को में नीचे रख लूँगे क्योंकि बहुत टाइम लग जाएका बनाने में और खड़े-खड़े यह सारे चीजे न तो बस अभी मैंने जो मैंने आपको बोला था कि काजू और बादाम को मुझे अच्छे थोड़ा पीस लेना है तो फ्रेंड्स अभी मैंने देख सकते हैं आप यह थोड़ा सा नारियल और यह आप देख सकते हैं काजू और बादाम यह इस तरीके से मैंने भी पीस लिये है और बस अभी फिर जो ये आटा मैंने लिया था ये ग्रियोंक आटा है तो इसको मैंने अच्छली छाना नहीं है क्योंकि ये पूरी रेसिपी जैसे मेरे मम्मी बनाती हैं उस तरीके से बनाने वाली हूँ तो इसको मैंने अभी छाना नहीं है इसको मैं पहले अच्छे से ऐसे से फ्राइए करते हैं,arty को, लेकिन मेरे ममी इस तरीके से नहीं बनाती है, मेरे ममी किस तरीके से बनाती है, वो आपके साथ शेर करूंगी, तो प्लीज आप सबस रिक्वेस्ट है, कि वीडियो में लास्त तक बनी रहेगा, और अगर वीडियो पसंद आई, तो प्लीज कडाईली है जिससे की इजीली जो आटा है वो मेरा अच्छे से भुन जाएगा तो चली अभी मैं गैस पे रख देती हूं इसे तो फ्रेंट्स इसको कंटियूनिटी में इसी तरीके से चलाना है जिससे की यह मतलब के लगे नहीं तो बस इसी तरीके से इसको चलाएंगे टो मेरे ममी फास अ कर दाती है लडुआर उनके हाथों के जो लडुए है वो बहुत ही मजज़ितार लगते है तो फ्रेंट्स भी हान के पापा को बहुत ज्यादा पसंद वामी के हाथ के लडुआ मै ऑशी इसी तरीके से अभी बनाएंगे तो friends recipe almost हमारा जो आटा है वो अच्छे से भून गया रहे और friends आपको टाइम बताओं तो तकरिबन डाही गंटे हो गया है इसको अच्छे से भूनते भूनते और मुझे इतनी जाजा मीन दारी आपको क्या बताओं तो आप देख सकते हैं friends अभी हमारा जो आटा है यह इस तर मैंने भून के रख लिया है तो आप देख सकते हैं अच्छे से अभी इसका color change हो गया आटे का तो अभी आगे की process अभी करूँगी मैं तो चलिए friends अभी आटा जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि इसको चाना नहीं था आटे को तो अभी थोड़ी देर के लिए पाद बस अभी फिर मैं कर लेती हूँ तो friends जैसा कि आपने देखा कि आटा मेरा already बुन चुका था और अभी ये ठंडा हो गया है थोड़ा तो बस अभी ठंडा करने के बाद में बस अभी मैं यहाँ पर इसको अच्छे से चान लेती हूँ क्योंकि मेरे ममी बोलती है कि अगर इस जो पर का जितना भी हो रहेगा व अच्छे से निकल जाएगा तो वही फिर अच्छे से बुनता है तो आप देख सकते हैं यह अभी निकल गया है तो पूरा आटा जो मैंने है वो चान के रख लिया है तो friends बस अभी आटा बुनके हो गया है तैयार तो friends अभी मुझे actually gas on कर कि थोड़ा जोगी है इसको गरम करना है क्योंकि यह बहुत जादा जम गया है जैसा कि आपको पता है कि अभी बहुत जादा ठंडी हो रही है तो तब के तब घी जम जाता है तो इसको थोड़ा सा भी गरम करके थोड़ा कर लेती हूँ जिससे कि मुझे जो गोंद को मतलब अब तलना है तो फिर वो हो जाएगा तो ये देखिए friends अभी मैंने गही इसमें डाल लिया है और ये आप देख सकते हैं कि अभी गरम हो रहा है तो बस अब मुझे इसमें फिर जो गॉण्ध है हमारा वो अड़ गरूंगी तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा आटा भी रेडी हो चुका है काजुबादा मगरे सब रेडी हो चुके हैं और ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये गॉंद कितना आच्छा है ये इस बार अभी विहान के पापा लेके आए थे और चुश्धे लग रहा होगा क्योंकि ये थोड़ा सा जो निकल जाएंगे तो बस अभी मैंने डाल दिया है तो इसको बस अभी में बड़ी पराद के अंदर निकाल लेती हूँ क्यैं क्या होता है ने पराद में जब मैं इसे डालूँगे तो फिर अच्छे से इसको क्योंकि फोडना पड़ता है और जैसे कि यह खटा भी हो जाए तो भी कोई परेशाने वाली बात नहीं होती है क्योंकि थोड़ा सा ठंडा होने के बाद में जैसे ही थोड़ा सा इसको प्रेस करेंगे तो यह अपने आपी फूड जाता है तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है तो ये देखिए फ्रेंट्स अभी जैसे कि मैं अकेले ही पूरा तयार कर रही हूँ तो फिर बहुत टाइम लग रहा है क्योंकि क्या है ना कि साथ के साथ मैं ये डालते भी जा रही हूँ और फिर गैस की फ्लेम को मैंने कम कर दिया है और फिर साथ के साथ मैं फिर ये गरम रहता है ना तो ज़्यादा अच्छे से मतलब की प्रेस होता है तो जल्दी अच्छे से मतलब हो रहा है तो साथ के साथ मैं फिर ये करते जा रही हूँ और फिर से फिर हाई प्लेम करके और उसके बाद मैं फिर गॉंद को डालके मैं फिर से निकाल रही हूँ तो फ्रेंड्स यह आप देख सकते हैं कि बस अभी यह इसकी बाउल की मदद से मैं इसको अच्छे से प्रेस कर लूँगी लेकिन बहुत जादा इसको मैं बारिक नहीं करती हूँ क्या है ना कि गॉंद के लड़ू जब खाते हैं तो बहुत जादा भी यह अगर बारी कर देंगे तो भी अच्छा स्वाद नहीं आता है तो यह थोड़े हलका हलका ही मतलब थोड़ा सा मैं मोटा मोटा भी रखते हूँ जिससे की टेस्ट काभी अच्छा आता है लड़ू में हेलो एब्रिवान और फ्रेंड्स अभी देख सकते हैं आप मेरा आता रड़ी हो चुका है यह जो गोन था इसको मैंने मतलब की बून के और फिर उसको अच्छे से मैश कर लिया है और जो यह था सब कुछ अभी रड़ी है फिलाल बस अभी लड़ू बना गए है और फ्रें दो बज गए है 10 बजए से मैं बना रही हूं और दो बज़ गए है और अभी लड़ू बने नहीं है सिफ उसका प्रपरेशन हुआ है अभी मैं अभी मैं लड़ू बनाओंगी तो चलि प्रेंड्स बना लेते हैं सारा यहां पर आप देख सकते हैं यह इतना घी अभी बचा हुआ है तो फिर बाद में जैसे मुझे लगेगा रिक्वाइड तो फिर उसके अकॉर्डिम फिर में घी को थोड़ा सा गरम करके और फिर इसमें डाल दूगी क्योंकि तब के तब अभी सर्दी का मौसम है तो तब के त जो गोंद था इसको मतलब की तला था तो उसी में क्योंकि यह सारा गी काई है तो इतनी दिक्कत वाली बात नहीं रती है तो बस अभी मैंने इसमें यह आटा जो है यह अच्छे से डाल लेती हूँ और थोड़ा सा जो आटा है वो मैं फिर रख लूँगी क्योंकि उससे क् गी से निकला हुआ है और गी बहुत जम जा रहा है तो काफी सारा गी परात के अंदर में ही रह जाएगा तो उसकी वज़े से फिर थोड़ी परेशानी होगी निकालने में तो आप देख सकते हैं फ्रेंट्स ही कितना जादा जम गया है अभी तो निकालने में इसको फिर ब तो बस इसको अच्छे से परात में जब डाल दूंगी तो जो घी है वो काफी अच्छे से मतलब की अंदर मिक्स हो जाएगा और गी भी अच्छे से निकल जाएगा अधर्वाइस फिर उसको निकालने में हाथ से अगर कोशिश करती तो बहुत ज्यादा प्राबलम होती तो ब कि अभी परात बने जाएगा तो जाएगा यह वो Water मतलब सारी जये मुझे मिक्स करने है तो वह यह सारी ज़री ड्राइगा तो जानल दूरों और अभी ड्राइगस रागा तो बस उसके बाद में यहां पर मैं खांड का यूज कर रही हूं तो जो मैंने एस्टिमेट लिया है वो बिल्कुल परफेक्ट एस्टिमेट है उससे मतलब कि लगडू काफी अच्छे बनते हैं तो यह आभी मैंने डाल लिया है और थोड़ी सी जो खांड है वो फिर मैं मुझे अगर मिलाने के बाद में अगर रिक्वाइड होगा तो फिर मैं और डाल लूँगी तो बस अभी अच्छे से मिला लेती हूं क्योंकि घी अभी आइड नहीं किया है इसमें सारे चीज़े जो है वो अभी अच्छे से पहले मिला लेती हूं लेकिन क्या है ना कि यह क अदा मिक्षर करना पड़ेगा क्योंकि इसमें तो फिर अच्छे से फिर मैं गीवी इसमें डालूंगी तो वह भी मैं नहीं मिक्स कर पाऊंगी तो इसलिए फिर मैंने क्या किया आदा जो मिक्षर था वह अलगी परात में निकाल लिया जिसको फिर बाद में जब इसके कर लेती हूं। इसके बाद में फिर इसमें गी sheriff करूंगी तो जितना रिकॉयर लगेगा लड़ी बांद के देखंगी तो इसके हि 내साब से घी बाद में गीवी भीच में फिर एड़ करते रहूंगी तो मिक्षर को एक बर तब तो बस अभी घी को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेती हूं और देखिए इतनी रात हो गई है एक्चुली लेकिन वह होता है ना कि परिवार की खुशी के लिए देखो कितना कुछ करना पड़ता है यूगि दिन में क्या होता है कि बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पाता है और वीहान भी काफे परिशान करता है और ये काफे time consuming recipe है friends तो इसको बनाने में काफे time लग जाता है तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि भाई इसको तो रात में बैटके ही फिर बनाना पड़ेगा तो इसलिए फिर मैं इसको रात में accomplished कर रही हूँ तो फ्रेंड्स बस अभी अच्छे से मिल गया है तो अभी इसके लड्डू बना लेती हूँ तो फ्रेंड्स इसमें भी काफे टाइम लग जाएगा लड्डू बानने में भी तो बस अभी ये तियार कर लिये हैं तो आप देख सकते हैं friends कि मेरे almost सारे लड्डू तयार हो गए हैं पस ये 11 लड्डू बच रहा है तो बस इसमें सारा जो भी estimate मेर ममी ने बताया था वो सारी चीजे उसमें उतनी ही लगी है तो बस वो proper तरीके से जो मेरे लड्डू है वो अच्छे से बन गए हैं होफुली अभी जब सुबह भी हन के पाप आएं तो उनको पसंदाएं क्योंकि ये वाली जो रेसीपी है friends ये मैंने अकेले पहली बार ट्राई की है एक बर बस मम्मी के साथ में मैंने बनाए थे ये लेकिन मैंने अकेले ये मैंने पहली बारी इतनी कॉंटिटी में बनाए हैं तो होफुली friends अब को पसंदाएं और आपको कैसे लग रहे हैं वो भी आप जिरू पताईएगा तो बस अभी इस तरीके से ये मेरी हो चुकी है सारे लड़ो तयार hello everyone friends अभी मेरे लड़ो और most आप देख सकते हैं पूरे रेडी हो चुके हैं आप देख सकते हैं और friends अभी बहुत जादा टाइम हो चुका है आपको पता है कि मैं 10 बजे लगी थी बनाने के लिए और अगर मैं अभी आपको टाइम तिखाऊं तो ये देखिए friends अभी तीन चुवल इसका टाइम हो रहा है ये देखिए पौने चाल का टाइम हो गया है friends और बहुत जादा टाइम लगता है इसमें बनाने के लिए बहुत मैनत का काम है लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं तो फाइनली फिर ये लड़ो पड़कर तयार हो गए ठीक है पूरी काली रात हो गई लेकिन ठीक है कोई बात नहीं है कभी-कभी एक स्माइल के लिए सब कुछ करना पड़ता है तो ठीक है तो friends आपको ये गोंद की लड़ो कैसे लगते हैं प्लीज कमेंट करके जरूर बताईगा क्योंकि सर्दियों में अगर गोंद की लड़ बनाते हैं लेकिन मैंने पहली बार बनाए है अपने हाथों से तो अकेले वो भी तो आप देख सकते हैं ये बनकर तयार हो गए हैं तो friends आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताईगा और अगर वीडियो पसंता है तो प्लीज लाइक जरूर करेगा शे तो वह सो जाती हूं तो चली friends मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में तक बाबाए